हेलो एस्पायरेंट्स, कैसे हो सब? बढ़िया। आज इस वीडियो में करेंगे अपन Periodic Table को करने वाले हैं, स्टार्ट करेंगे। और Periodic Table जो आज अपन मॉडर्न जो Periodic Table देख रहे हैं, ठीक है, वो ऐसी नहीं थी, स्टार्टिंग में ऐसी नहीं थी, ठीक है। उसको बनाने के लिए पूरी हिस्ट्री है उसकी। धीरे धीरे वो क्या है, धीरे धीरे हर एक इंसान का उसमें क्या है योगदान है, शुरू में कैसे बनी, अपन थोड़ी सी उसके आज हिस्ट्री पढ़ने वाले हैं जो एनसीईआरटी ही है, ठीक है। तो एनसीईआरटी में जितनी बातें दे रखी हैं वो सारी मैं करवाने वाला हूं। पहले तो कुछ कमेंट्स ये आ रहे थे कि लेंथ बहुत छोटी है, 30 मिनट की वीडियो है, 40 मिनट की वीडियो, उनके लिए बोल दूं कि भाई कुछ लोग जो है ना जिनकी एक एक घंटे की लेंथ जा रही है, तो वो 10-15 मिनट तो क्या करते हैं कि ये कोर्स ले लो, इस बैच को ज्वाइन कर लो, यहाँ ये कोड लगा लो, ठीक है, 10-15 मिनट तो उसी में खा जाते हैं वो। उसके बाद में कुछ कमेंट्स पढ़ते हैं, उसके बाद में 10-15 मिनट में अपनी स्टोरी बताते हैं, तो वो एक्स्ट्रा जोड़ दो, है ना। तो मेरे वाले में ये नहीं होती, सिर्फ मैं कंटेंट की बात करता हूं, ठीक है, इसलिए वो लेंथ छोटी रहती है। बाकी कंटेंट में आपको कहीं कमी लगे तो मुझे बताइए, ठीक है। लेंथ का आप टेंशन मत लो, सिलेबस कराना मेरा काम है, ठीक है, वो मैं आपको टाइम पर करवा दूंगा, आपका सिलेबस और रिवीजन भी करवा दूंगा। अब अपन स्टार्ट करते हैं Periodic Table की, ठीक है। देखो Periodic Table जो आज अपन को दिख रही है वैसी स्टार्टिंग में नहीं थी। उसको बनाने के लिए हर शुरू में अलग अलग साइंटिस्ट आए, कोई साइंटिस्ट आया। Periodic Table की जरूरत क्यों है पहले तो वो समझो। देखो बहुत सारे एलिमेंट्स हैं, बहुत सारे एलिमेंट्स हैं, अलग-अलग को रखेंगे, अलग-अलग पड़े रहेंगे तो उनको अपन ढंग से पढ़ नहीं पाएंगे। अब क्या करें, अगर कुछ सेम सेम प्रॉपर्टी वाले हैं, सेम सेम गुण वाले अगर एलिमेंट हैं, कुछ तत्व ऐसे हैं जो अगर सेम सेम अगर अपने गुण धर्म जो है वो सेम सेम दिखा रहे हैं, तो उनको अपन एक साथ में रख सकते हैं। जैसे, जैसे स्कूल के अंदर होता था पहले कि आ, अगर जो इंटेलिजेंट बच्चे हैं, जो इंटेलिजेंट बच्चे हैं उनको ए बैच, ए, ए सेक्शन में रख दिया, और जो थोड़े से कमजोर बच्चे हैं उनको बी सेक्शन में रख दिया, तो अपन उसको क्लासीफाई वर्गीकरण कर दिया ना दोनों का, ठीक है। तो अपन को पता लगा कि इस ए सेक्शन के अंदर इंटेलिजेंट बच्चे हैं, सबकी गुण धर्म जो है वो सबके गुण जो है वो सबके समान हो गए, सारी प्रॉपर्टी उनकी समान हो गई। वही अपन Periodic Table के अंदर करें, करने वाले हैं। इसीलिए क्या Periodic Table बनाई गई कि जिन तत्वों की, जिन तत्वों के गुण धर्म या फिर गुण जो है, प्रॉपर्टी जो है जो सेम है, उनको अपन एक साथ में रख दें ताकि अपन को पढ़ने में आसानी हो, इसलिए ये Periodic Table बनाई गई। अब Periodic Table बनाने के लिए सबसे पहले जो साइंटिस्ट आए वो आए डोबर्नियर। कौन साइंटिस्ट आए? डोबर्नियर साहब आए, ठीक है। तो डोबर्नियर साहब ने क्या किया, डोबर्नियर साहब ने बनाए त्रिक। क्या बनाए? त्रिक बनाए, ठीक है। इंग्लिश में इनको ट्रायड्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ट्रायड्स। त्रिक नाम से पता लग रहा है कि तीन, तीन का क्या है, तीन लोगों को एक साथ में रखा, तीन तत्वों को एक साथ में रखा। तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने क्या किया, परमाणु भार के हिसाब से, ठीक है, पहले एक का परमाणु भार कम, ठीक है, फिर उससे ज्यादा, ठीक है, ज्यादा वाला ले लिया, फिर उससे ज्यादा वाला ले लिया, क्या परमाणु भार वाला ले लिया। तो तीन लिए बढ़ते हुए परमाणु भार के क्रम में, ठीक है, बढ़ते हुए परमाणु भार के क्रम में इन्होंने क्या लिए, तीन तत्व लिए, ठीक है, समान समान गुण वाले, ठीक है। तो इन्होंने क्या किया, डोबर्नियर ने तीन तत्वों को लिया, तीन एलिमेंट्स को लिया, ठीक है, उनका समूह बनाया जिनके भौतिक और रासायनिक गुण समान थे, ठीक है, जिनके गुण समान थे, ठीक है, गुण धर्म समान थे, जिनकी प्रॉपर्टी समान थी, भौतिक और जो केमिकल और फिजिकल जो प्रॉपर्टीज हैं वो उनकी सेम थी। जैसे फॉर एग्जांपल बात करें अपन तो लिथियम, सोडियम और पोटेशियम, लिथियम और सोडियम और पोटेशियम को इन्होंने क्या किया, साथ साथ में रख दिया, ठीक है। एल I N A के लिथियम, सोडियम और पोटेशियम को इन्होंने साथ में रख दिया, इनका क्या है, तीन का क्या ग्रुप बना दिया इन्होंने, ठीक है। अब मैंने आपको एक चीज और बोली कि इन्होंने क्या किया, बढ़ते हुए परमाणु भार के रूप में, ठीक है, इन्होंने बढ़ते हुए परमाणु भार के रूप में इन्होंने अरेंज किया है इन चीजों को। तो भाई लिथियम का जो परमाणु भार है वो सोडियम से कम है, ठीक है, सोडियम का परमाणु भार लिथियम से ज्यादा है, ठीक है, और पोटेशियम का परमाणु भार सोडियम से ज्यादा है। तो यहां पर क्या है, परमाणु भार क्या है, बढ़ता हुआ क्रम है ना परमाणु भार का, ठीक है। तो इन्होंने क्या किया, परमाणु भार का बढ़ता हुआ क्रम लिया और समान समान जिनकी गुण थे, जिनकी रासायनिक और, अ, जो भौतिक जो प्रॉपर्टीज है वो सेम थी, उनको साथ साथ में इन्होंने रखा। तो दूसरा पॉइंट क्या है इसके अंदर, तत्वों, तत्वों को बढ़ते परमाणु भार एटॉमिक वेट के क्रम में लगाया इन्होंने, ठीक है। तो इन्होंने किन-, कितने त्रिक बनाए, कितने ट्रायड बनाए डोबर्नियर ने, कितने त्रिक बनाए, कितने ट्रायड बनाए, पांच बनाए, ठीक है। एक तो है एल I N A के, ठीक है, एक है C L B R I, ठीक है, एक है P S A S S B और एक है एस एस ई टी ई, ठीक है, और एक है C A S R B A, ठीक है। तो ये एक इन्होंने पांच क्या है त्रिक बनाए, पांच ट्राइड इन्होंने बनाए। अब यहां से क्वेश्चन क्या आ सकता है, क्वेश्चन ये आ सकता है कि इनमें से, इनमें से कौन सा डोबर्नियर का त्रिक नहीं है, ठीक है। तो इनमें से ये, आ, ये दे देगा चार तीन, तो ये दे देगा, एक कोई दूसरा दे देगा, तो फिर आपको पूछेगा तो आपको वो टिक लगाना। तो ये आपको पांचों ध्यान में रखने हैं, ठीक है, रख लोगे, ठीक है। अब देखो डोबर्नियर साहब ने एक बात और बोली उन्होंने, इतनी बात तो हो गई कि समान भौतिक और रासायनिक इनके गुण हैं, वो बात तो हो गई, ठीक है, परमाणु भार बढ़ता हुआ है, वो बात भी हो गई। एक चीज और बताई उन्होंने, क्या बताई डोबर्नियर साहब ने कि भाई जो पहला एलिमेंट है, जो पहला तत्व है, ठीक है, और जो लास्ट जो तीसरा तत्व है, पहला तत्व है और जो तीसरा तत्व है ना, इनका जो परमाणु भार है उसका एवरेज, ठीक है, बीच वाले के बराबर आएगा। क्या बोला, नहीं समझ में आया, इधर आओ, इधर आओ, ध्यान इधर रखो, इधर रखो, ठीक है। क्या बोला मैं, ठीक है, कि पहला जो तत्व है ठीक, लिथियम, ठीक है, जो पहला तत्व होगा और जो तीसरा तत्व होगा, इनका परमाणु भार, दोनों का परमाणु भार का एवरेज, ठीक है, किसके बराबर आएगा, बीच वाले के बराबर आएगा। अभी भी समझ में नहीं आया, आ जाओ एग्जांपल करके दिखा देंगे आपको, चलो आ जाओ, ये लो जी, ठीक है। लिथियम का कितना होता है परमाणु भार, लिथियम का परमाणु भार कितना होता है, सात, ठीक है, और पोटेशियम का कितना होता है, उनचालीस, ठीक है, इनका एवरेज कितना आ जाएगा, फोर्टी सिक्स बाई टू कितना आ जाएगा, ट्वेंटी थ्री।
ठीक है, तो तेईस क्या आ जाएगा, तेईस किसका परमाणु भार होता है, तेईस किसका परमाणु भार होता है, सोडियम का होता है। यही तो मैंने बोला कि भाई पहले का, पहले का परमाणु भार, पहले तत्व का तीन, इन्होंने क्या बनाए, तीन त्रिक बना रखा है, ठीक है, तीन, तीन का ग्रुप बना रखा है। इनमें से पहला जो होगा ना, पहला जो तत्व होगा उसका परमाणु भार, ठीक है, मैंने ले लिया सात, ठीक है, लिथियम का सात होता है। पोटे, फिर तीसरे का परमाणु भार उनचालीस मैंने ले लिया, ठीक है। इनका एवरेज, इनका एवरेज किया मैंने, वो किसके बराबर आएगा, बीच वाले के बराबर आएगा, ठीक है। ये बात इन्होंने बोली, डोबेराइनर साहब ने ये बात बोली। एक बार मैं वापस समाप्त कर देता हूं, ठीक है। पहले तत्व और जो तीसरा तत्व है, तीन दोनों का तो परमाणु भार होगा उसका एवरेज आएगा, वो बीच वाला जो होगा एलिमेंट, जो तत्व होगा उसके बराबर आएगा, ठीक है। तो ये बात आपको समझ में आ गई होगी। फिर ये डोबेराइनर साहब ने इतना कर त्रिक बना दिए अपने, ये तो पांच ही त्रिक बना पाए। इसके बाद में एक साइंटिस्ट आए न्यूलैंड, ठीक है, एक साइंटिस्ट आए न्यूलैंड। न्यूलैंड ने क्या बनाए, अष्टक बनाए, ठीक है। उन्होंने तो, तो त्रिक में काम चला लिया अपना, तीन तीन में काम चला लिया। न्यूलैंड बोले भाई तूने तीन बना दिए तो मैं तो तेरे से कम कैसे रह जाऊं, मैं तेरे से आगे जाऊंगा, मैं आठ बनाऊंगा, ठीक है। तूने क्या किया, अष्टक बनाए, क्या बनाए, अष्टक बनाए। और ये थोड़े से क्या म्यूजिक के शौकीन थे, न्यूलैंड जो थे वो थोड़े से संगीत के शौकीन थे। तो इन्होंने क्या किया, chemistry में, chemistry तो इनका सब्जेक्ट था लेकिन म्यूजिक का भी शौक था इनको, तो इन्होंने क्या किया, chemistry में अपना म्यूजिक घुसा दिया, ठीक है। तो क्या किया इन्होंने, वो देखो, इन्होंने ये बोला कि पहली बात तो इन्होंने क्या किया, तत्वों को अरेंज किया किसमें, परमाणु भार के बढ़ते हुए क्रम में अरेंज किया। तो सब क्या है, भेड़चाल चल रही है। डोबेराइनर साहब ने भी ये किया, क्या किया, परमाणु भार का बढ़ता हुआ क्रम में अरेंज किया सारे तत्वों को, ठीक है। सेम न्यूलैंड साहब है ना, इन्होंने भी यही किया, परमाणु भार के बढ़ते हुए क्रम में इनको अरेंज किया तत्वों को, ठीक है। अब इन्होंने संगीत क्या लगाया वो देखो भाई, इन्होंने बोला कि जो पहला तत्व होगा, जो पहला तत्व होगा ना, उसके जो गुण होंगे, पहले तत्व के जो गुण होंगे वो आठवें तत्व के गुण के समान होंगे। मैं क्या बोल रहा हूं वापस देखो कि जो पहला तत्व होगा, ठीक है, उसके जो भी प्रॉपर्टीज होंगी, जो भी गुण होंगे, वो किसके समान होंगे, आठवें गुण के, ठीक है, आठवें तत्व के। वापस सुनो, पहला जो तत्व होगा, ठीक है, उसके जो गुण होंगे वो किसके समान होंगे, आठवें तत्व के गुण के समान होंगे। जैसे सा रे गा मा पा धा नी सा, ठीक है, तो स्टार्ट कहां से हुआ, सा से स्टार्ट हुआ और सा पर ही खत्म हो गया। तो वैसे इन्होंने म्यूजिक लगाया इसमें, ठीक है। तो इसमें एग्जाम्पल देखो भाई, ठीक है, पहले इसको पढ़ लेते हैं उसके बाद में करते हैं, ठीक है। तत्वों को क्या है, बढ़ते हुए परमाणु भार के क्रम में लगाया इन्होंने, ठीक है, ठीक है, अरेंज किया और कहा कि हर एट्थ एलिमेंट, ठीक है, हर आठवां एलिमेंट, ठीक है, हर आठवां जो तत्व है उसकी प्रॉपर्टीज गुण फर्स्ट एलिमेंट, फर्स्ट गुण की, फर्स्ट एलिमेंट के गुणों के समान होगी, ठीक है। तो इन्होंने देखो एग्जांपल देखो, हाइड्रोजन, हीलियम, बेरिलियम, ठीक है, हाइड्रोजन, सॉरी हीलियम जो है वो उस टाइम पर डिस्कवर नहीं हुई थी, ठीक है, हीलियम नहीं थी उस टाइम पर। तो hydrogen, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, ठीक है, एक दो तीन, चार, पांच, छह और सात और ये आठ, ठीक है। तो पहला कौन सा है? हाइड्रोजन, और आठवां कौन सा है? फ्लोरीन। तो हाइड्रोजन और फ्लोरीन के जो गुण होंगे वो समान होंगे, ऐसा किसने बोला? न्यूलैंड ने बोला, ठीक है। और क्या बोला? लिथियम के, लिथियम के गुण और सोडियम के गुण आपस में समान होंगे, क्योंकि यहां से गिनेंगे ना लिथियम से तो एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात और आठवां कौन सा आएगा? सोडियम आएगा। तो पहला और आठवां जो तत्व होगा वो क्या होगा? आपस में समान होगा। तो आप बोलोगे कि ये तो बढ़िया चीज है, ठीक है, बढ़िया चीज है, आठवां समान होगा, सही बात है। लेकिन ये कहानी है ना, इनका जो म्यूजिक जो लगाया इन्होंने आठवें का, ठीक है, ये जो सिस्टम इन्होंने बताया, ये ज्यादा देर चल नहीं पाया। क्यों नहीं चल पाया जी? चल क्यों नहीं पाया? इसलिए नहीं चल पाया, कहां तक चला ये, कहां तक चला? वो चला भाई कैल्शियम तक ही। इस लो की कहानी जो है ना, इनकी जो कहानी है ये, ये कैल्शियम तक ही चल पाई, ठीक है, कैल्शियम तक ही चली। उसके बाद में आगे ये रूल फॉलो नहीं हुआ। रूल फॉलो नहीं हुआ तो जब भी रूल फॉलो नहीं हुआ तो बाकी साइंटिस्ट बैठे थे, ठीक है। जब भी कोई इंसान कोई काम करता है ना तो बाकी जो लोग हैं वो कमियां निकालने के लिए तैयार बैठे रहते हैं। तो उनको कमी मिली तो उन्होंने बोला न्यूलैंड भाई तू रहने दे, तेरे बस की बात नहीं है, रहने दे अब, ठीक है, कैल्शियम तक की तरह फॉलो हो रहा है, तेरे से नहीं होगा, ठीक है, तू रहने दे, ठीक है। तो इन्होंने भी रहने दिया भाई, ठीक है। फिर दूसरा साइंटिस्ट आए, ठीक है, फिर दूसरे साइंटिस्ट आए, कौन आए? लोथर मेयर। कौन आए? लोथर मेयर का वर्गीकरण, ठीक है, लोथर मेयर का वर्गीकरण। लोथर मेयर आए, इन्होंने कैसे वर्गीकरण किया, ठीक है, वो देख लेते हैं। लोथर मेयर साहब ने कैसे वर्गीकरण किया, वही भेड़चाल चल रही है, ठीक है, बढ़ते हुए परमाणु क्रम के, ठीक है, बढ़ते हुए परमाणु भार के क्रम में लगाया, ठीक है, परमाणु भार को ले रखा है, एटॉमिक वेट को इन्होंने ले रखा है कि बढ़ते हुए एटॉमिक वेट के हिसाब से इन्होंने क्या है अरेंज किया, ठीक है। तो इन्होंने क्या किया, बढ़ते हुए परमाणु भार के क्रम में अरेंज किया एलिमेंट्स को, तत्वों को बढ़ते हुए परमाणु भार के रूप में अरेंज किया, ठीक है। तो इन्होंने क्या किया, एक ग्राफ बनाया, इन्होंने ग्राफ बनाया। ये ग्राफ ध्यान से देखो भाई, ठीक है, यहां पर मैं इसको करेक्ट कर दूं, यहां पर सी एस आएगा ना, ठीक है। तो ये ग्राफ देखो, ये ग्राफ ध्यान से देखो, इस ग्राफ में आपको याद क्या रखना है वो मैं आपको बात बता दूं, आपको जो याद रखने वाली बात है वो मैं बता देता हूं। तो इसके अंदर देखो, इसके अंदर देखो कि यह ग्राफ आपको ऐसे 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 क्या भूल जाओगे, ठीक है। तो याद कैसे रखना है, देखो इस ग्राफ के अंदर जो पीक पर आ रहे हैं, जो चोटी पर आ रहे हैं वो एलिमेंट्स देखो, वो तत्व देखो, जो जो तत्व चोटी पर आ रहे हैं एक बार उनको देखो। ऊपर आ रहा है लिथियम, ऊपर आ रहा है सोडियम, ऊपर आ रहा है पोटेशियम, ऊपर आ रहा है रुबिडियम, ऊपर आ रहा है सीजियम, ठीक है। चोटी पर आ रहे हैं उनको देखो सिर्फ आप, ठीक है। लोथर मेयर के वर्गीकरण के अंदर जो चोटी पर आ रहे हैं इस ग्राफ के अंदर, उन तत्वों को एक बार आप देखो, ठीक है। लिथियम, सोडियम, पोटेशियम, रुबिडियम और सीजियम, ठीक है। तो ये कौन से एलिमेंट है, कौन से एलिमेंट है ये, पहले ग्रुप के एलिमेंट है या नहीं है, ठीक है, एल्कली मेटल्स है या नहीं है, ठीक है, क्षारीय धातु है या नहीं है, बताओ मुझे, है ना, बिल्कुल है, बिल्कुल है जी, ठीक है। तो लीला ने कहा रूबी सजी फिरे, तो ये ट्रिक तो मैं आपको बाद में बता भी दूंगा, ठीक है, आपने भी ऐसे याद कर रही रखे होंगे, ठीक है।
एक चीज तो आपको ये पता लग गई कि भाई चोटी पर आ रहे हैं वो कौन से हैं, पहले ग्रुप के तत्व हैं, ठीक है। वो कौन से हैं, क्षारीय, क्षारीय, मेटल है, ठीक है, अल्कली मेटल्स हैं, ठीक है, क्षारीय धातु हैं, ठीक है। अब एक तो आपको ये पता लग गई एक बात। अब दूसरी बात बताऊं, इसके अंदर, इसके अंदर जहां पर ये नीचे जा रहा है ना, जहां पर ये ऊपर जा रहा है, सॉरी, जहां पर ये ऊपर जा रहा है ना, ठीक है, जहां पर ये देखो यहां पर से ऊपर जा रहा है, यहां पर ये ऊपर जा रहा है, यहां पर ये ऊपर जा रहा है, यहां पर ये ऊपर जा रहा है, जहां पर ये ऊपर उठ रहा है ग्राफ, जहां पर ये ग्राफ ऊपर उठ रहा है वहां पर आपको हेलोजन देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। हेलोजन कौन होते हैं, फिर कल बारह आंटी, ठीक है, फ्लोरीन, ठीक है, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, यही तो होते हैं हेलोजन, ठीक है। तो जहां पर ग्राफ उठ रहा है वहां पर आपको कौन देखने के लिए मिलेगा, हेलोजन। तो यहां पर ग्राफ उठ रहा है तो क्या है, फ्लोरीन है। यहां पर ग्राफ उठ रहा है तो क्या है, क्लोरीन है। यहां पर ग्राफ उठ रहा है तो कौन है, ब्रोमीन है। यहां पर ग्राफ उठ रहा है तो क्या है, आयोडीन है। समझ में आई बात। चोटी पर कौन है, पहले ग्रुप वाले क्षारीय धातु है सारे के सारे, ठीक है। और जहां पर ग्राफ उठ रहा है वहां पर कौन है, हेलोजन है। फिर कल बारह है anti fluorine, chlorine, bromine, iodine, ठीक है। और एक चीज और बताऊं, दो चीजें बता दी इस ग्राफ के अंदर मैंने आपको। चोटी वाले कौन से हैं, चोटी वाले क्षारीय धातु, ठीक है। और जहां पर बढ़ रहा है वो कौन से हैं, हेलोजन है, ठीक है। अब एक चीज और एक बार और बता दूं, तीसरी बात और बता दूं। तीसरी बात क्या है, जहां पर ये घट रहा है वहां पर देखो, जहां पर ये ग्राफ नीचे की तरफ जा रहा है वहां पर कौन है, बेरिलियम। यहां पर कौन है, एमजी। यहां पर नीचे की तरफ जा रहा है, यहां पर कौन है, सीए। यहां पर नीचे की तरफ जा रहा है कौन है, स्ट्रोंशियम। यहां पर नीचे की तरफ जा रहा है कौन है, बेरियम, ठीक है। तो ये कौन से हैं, दूसरे ग्रुप वाले नहीं दिख रहे क्या आपको, दूसरे ग्रुप वाले हैं ना ये, ठीक है। एल्कली अर्थ मेटल्स है ना, है कि नहीं, एल्कली अर्थ मेटल्स है ना ये, दूसरे ग्रुप वाले है ना। बेटा मांगे कार स्कूटर वो है ना ये, ठीक है, बेरिलियम, ठीक है, मैग्नीशियम, कैल्शियम, स्ट्रोंशियम, बेरियम, ठीक है। तो मैंने आपको इसमें तीन चीजें बता दी, ठीक है। क्या बताई कि भाई चोटी पर जो है, जो चोटी पर है वो कौन है, चोटी वाले कौन है, एल्कली मेटल्स है, पहले ग्रुप वाले हैं, ठीक है। और जो ऊपर की तरफ जहां पर ग्राफ उठ रहा है वो कौन है, हेलोजन्स हैं, ठीक है। और जो जहां पर ग्राफ नीचे की तरफ जा रहा है, जहां पर ग्राफ नीचे की तरफ जा रहा है वो कौन है, वो कौन है, बेटा मांगे कार स्कूटर, दूसरे ग्रुप के हैं, ठीक है, दूसरे ग्रुप वाले एलिमेंट्स हैं। तो ये आपको पता लग गया। अब यहां से क्वेश्चन अगर पूछा जाए तो भूलोगे, ठीक है, अब गलत करोगे नहीं करोगे गलत, ठीक है। तो ये लोथर मेयर का वर्गीकरण था, ठीक है। इन्होंने भी ये अरेंज कैसे किया, इन्होंने अरेंज कैसे किया, ये ग्रुप कैसे आया, ये बढ़ते हुए परमाणु भार के रूप में इन्होंने अरेंज किया है, ठीक है। कैसे किया है, बढ़ते हुए परमाणु भार के रूप में इन्होंने अरेंज किया है। अब आगे चलते हैं, फिर एक साइंटिस्ट है मेंडलीफ, ठीक है, फिर एक साइंटिस्ट है मेंडलीफ, लोथर मेयर के बाद में आए मेंडलीफ, ठीक है। मेंडलीफ का वर्गीकरण देख लेते हैं। तो लोथर मेयर ने भी यही गलतियां हुई, तो बाकी साइंटिस्ट बोले कि लोथर मेयर भाई साहब तू रहने दे, तेरे बस की बात है, नहीं है। फिर मेंडलीव आए, ठीक है, मेंडलीव ने कहा कि अब हम करेंगे, ठीक है, अब हम करेंगे, तुम सब देखो हम करेंगे, ठीक है। तो मेंडलीव ने क्या किया, इन्होंने भी वही किया, तत्वों को बढ़ते हुए बढ़ते हुए परमाणु भार के क्रम में अरेंज किया, ठीक है, वही काम किया इन्होंने भी, परमाणु भार जैसे सब ले रहे थे परमाणु भार, वही भेड़ चाल चल रही है, ठीक है, परमाणु बढ़ते हुए परमाणु भार के रूप में इन्होंने अरेंज किया, ठीक है, इंक्रीजिंग एटॉमिक वेट के ऑर्डर में इन्होंने अरेंज कर दिया, ठीक है। लेकिन ये थोड़े से सही जा रहे थे, मेंडलीव जो है ना, इन्होंने थोड़ा थोड़ा टेबल जो है वो सही बना भी दी थी, ठीक है। ध्यान से सुनो, ध्यान से सुनो, तत्वों को क्या है बढ़ते परमाणु भार के क्रम में इन्होंने अरेंज किया। पहली बात तो ये पॉइंट, ये पॉइंट एनसीईआरटी के हैं और ध्यान से सुन लो, ठीक है, इन पॉइंट्स के अलावा आपको कुछ नहीं पढ़ना है, ठीक है। देखो पहला तो मेंडलीव ने क्या काम किया वर्गीकरण करने के लिए, तत्व जितने भी तत्व हैं उनको क्या किया, उस टाइम पर जितने भी तत्व थे उनको क्या है बढ़ते हुए परमाणु भार के रूप में इन्होंने अरेंज किया, ठीक है, क्रम में अरेंज किया। दूसरा पॉइंट क्या है, तत्वों के गुण प्रॉपर्टीज परमाणु भार पर निर्भर करते हैं। इन्होंने बोला कि जो तत्व है, जो तत्व है उनकी जो प्रॉपर्टीज है, जो उनके गुण धर्म है, जो उनके गुण है, वो किस पर डिपेंड करते हैं, किस पर निर्भर करते हैं, वो उनके परमाणु भार पर निर्भर करते हैं। इन्होंने क्या बोला, मेंडलीव भाई साहब ने क्या बोला, मेंडलीव ने यह बोला कि भाई जो तत्व है उसके जो गुण है ना वो किस पर निर्भर करते हैं, उसका परमाणु भार कितना है उस पर उसके गुण निर्भर करेंगे। ये बात उन्होंने बोल दी, ठीक है, और ये बहुत गलत बात बोल दी उन्होंने, ठीक है। उन्होंने बोला, ठीक है, मेंडलीव ने ये बोला, गलत है सही है, आगे बन बात करेंगे, लेकिन अभी ये सुनो कि उन्होंने ये बोल दिया मेंडलीव ने कि जो कोई भी तत्व है उसके जो गुण है, ठीक है, वो किस पर डिपेंड करेंगे, किस पर निर्भर करेंगे, वो निर्भर करेंगे उसके, उसके परमाणु भार पर निर्भर करेंगे। मतलब परमाणु भार बढ़ेगा तो उसके गुण भी चेंज होंगे, परमाणु भार घटेगा तो उसके गुण भी चेंज होंगे, ठीक है। ये दूसरा पॉइंट है। तीसरा पॉइंट क्या है कि इन्होंने तिरसठ तत्वों को वर्गीकृत कर दिया था, ठीक है, तिरसठ तत्वों को वर्गीकृत भी कर दिया था। बाकी और तो कोई तो दस पंद्रह में सट रहे थे, बाकी सारे है ना वो दस पंद्रह में ही उनका काम खलास हो रहा था। लेकिन मेंडलीव ने क्या है अलग अप्रोच लगाई थोड़ी सी, और क्या है इन्होंने तिरसठ तत्वों को, ठीक है, क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है यार, है ना, तो तिरसठ तत्वों को इन्होंने वर्गीकृत कर दिया था, ठीक है, वर्गीकृत कर दिया था, ठीक है। जो हॉरिजॉन्टल जो सात क्या है, हॉरिजॉन्टल रो थी ऐसे, ठीक है, ऐसे हॉरिजॉन्टल, ठीक है, ऐसे हॉरिजॉन्टल होता है, ऐसे वर्टिकल होता है, ठीक है। तो सात हॉरिजॉन्टल जो रो थी उनको क्या बोला, पीरियड बोला, और जो वर्टिकल कॉलम्स थे आठ, आठ जो वर्टिकल कॉलम्स थे उनको ग्रुप बोला, ठीक है, ये बात तो नॉर्मल है। चलो अब इन्होंने एक चीज बहुत ही इंपॉर्टेंट, ठीक है, जिसके लिए मतलब आ, यार बहुत ही आ, पहले ही भविष्यवाणी कर दी इन्होंने, ठीक है, मेंडलीव साहब ने पहले ही भविष्यवाणी कर दी थी। किस चीज की कर दी थी, इन्होंने क्या बोला, इन्होंने बोला कुछ तत्वों के लिए, कुछ तत्व इन्होंने क्या बोला कि ऐसे कुछ तत्व हैं जो अभी डिस्कवर नहीं हुए हैं, ठीक है, अभी खोजे नहीं गए हैं, लेकिन तुम लोग फ्यूचर में खोजोगे, ठीक है, बहुत सारे साइंटिस्ट बैठे हैं, ठीक है, मेंडलीव भाई साहब आए, उन्होंने बोला कि ध्यान से सुनो, कुछ तत्व ऐसे हैं जो आज के टाइम पर नहीं खोजे गए हैं, लेकिन तुम लोग उनको फ्यूचर में खोजोगे, ठीक है, तो उनकी मैं प्रॉपर्टी आज ही बता देता हूं तुमको, ठीक है। तो वही भविष्यवाणी कर रहे थे उसी टाइम पर, पहले इन्होंने भविष्यवाणी कर दी। तो अपनी जो टेबल बना रही थी उन्होंने, इन्होंने मेंडलीव ने जो अपनी टेबल बनाई थी उसके अंदर कुछ तत्वों के लिए जगह छोड़ी, ठीक है, जगह छोड़ी कि इस तरह के तत्व जो हैं आगे फ्यूचर में डिस्कवर होंगे और उनको इस जगह में रखा जाएगा क्योंकि उनकी प्रॉपर्टीज ऐसी दिखने के लिए मिलेंगी। तो उन्होंने क्या किया, कुछ तत्वों के लिए इन्होंने रिक्त स्थान छोड़े अपनी टेबल के अंदर, कुछ तत्वों के लिए रिक्त स्थान इन्होंने छोड़े, ठीक है, और जो अभी खोजे भी नहीं गए थे, जो खोजे भी नहीं गए थे उस टाइम पर खोजे भी नहीं गए थे, उनके लिए जगह छोड़ दी पहले ही कि यहां पर ऐसे इस टाइप के, इन्होंने पहले बता दिया कि इस टाइप के एलिमेंट है, ठीक है, वो खोजे जाएंगे फ्यूचर में, उनके लिए मैं जगह छोड़ के जा रहा हूं, आप इनको इसमें रख देना, ठीक है। छोड़े उनके उन तत्वों की जो गुण धर्म है, जो प्रॉपर्टीज है, वो भी पहले ही उन्होंने बता दी थी, ठीक है। जैसे एग्जांपल की बात करें, एग्जांपल की बात करें, एल्यूमिनियम जो है वो डिस्कवर हो गया था, एल्यूमिनियम तो डिस्कवर हो गया था, लेकिन, लेकिन मेंडलीव ने कहा, मेंडलीव ने कहा कि एल्यूमिनियम जैसी प्रॉपर्टी वाला, एल्यूमिनियम जैसे गुण वाला एक और एलिमेंट डिस्कवर होगा फ्यूचर में, ठीक है, ठीक है, जिसका नाम वो देकर गए, जिसका नाम वो देकर गए एका एल्यूमिनियम, एका एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम, ठीक है, और उसके लिए नीचे एल्यूमिनियम के नीचे अपनी टेबल के अंदर जगह भी छोड़कर गए, ठीक है, इन्होंने पहले ही बता दिया था। और बाद में वो डिस्कवर हुआ भी यार, बाद में वो डिस्कवर हुआ, कौन हुआ, गैलियम, ठीक है, गैलियम जो है, गैलियम जो है उसकी प्रॉपर्टी पहले ही बता दी थी मेंडलीव भाई साहब ने, ठीक बात है। चलो अब एक और एग्जांपल दूं, एक और एग्जांपल इन्होंने, ठीक है, इन्होंने बोला, इन्होंने बोला ये सिलिकॉन जो है ना, ये तो डिस्कवर हो गया था उस टाइम पर, तो इन्होंने क्या बोला, इन्होंने बोला कि सिलिकॉन जैसा, सिलिकॉन जैसा, सिलिकॉन जैसा एक और एलिमेंट, एक और तत्व जो है आप फ्यूचर में डिस्कवर करोगे, खोजोगे, ठीक है, वो मैं आपको आज ही बताकर जा रहा हूं, ठीक है। उसका नाम क्या दिया, उसका नाम दिया एका सिलिकॉन, एका सिलिकॉन, ठीक है। और बाद में यार वो डिस्कवर हुआ भी, वैसा एलिमेंट जो है, वैसा गुण वाला एलिमेंट जो है, वैसा गुण वाला जो तत्व है वो बाद में डिस्कवर भी हुआ, उसका नाम क्या है, जर्मेनियम, ठीक है, जर्मेनियम। तो ये बातें जो है मेंडलीव भाई साहब ने पहले ही बता दी थी, ठीक है, पहले ही बता दी थी। तो ये बहुत मतलब, मतलब ये खतरनाक बात है ना कि पहले यार सारी चीजें बता दी, तो उनका दिमाग देखो ना। बाकी उनकी ड्रॉबैक्स भी थे, उनकी जो periodic table थी काफी हद तक सही जा रही थी, लेकिन कुछ ड्रॉबैक्स थे, उनकी बात करेंगे अपन, ठीक है, कुछ गलत कमियां भी थी उसमें, ठीक है।
तो एक बार मैं वापस समअप कर दूं, ठीक है। मेंडलीव के जो वर्गीकरण है उसके अंदर क्या है, पहले तो इन्होंने तत्वों को क्या है अरेंज कैसे किया, अरेंज किया बढ़ते हुए परमाणु भार के क्रम में इन्होंने अरेंज किया। और क्या किया इन्होंने, इन्होंने बोला कि जो तत्व है उनके जो गुण है, ठीक है, वो किस पर निर्भर करते हैं, प्रॉपर्टीज है वो किस पर निर्भर करती हैं, परमाणु भार पर निर्भर करती हैं। और इन्होंने तिरसठ जो है, तिरसठ तत्व जो है उन्होंने वर्गीकृत कर दिए। जो हॉरिजॉन्टल जो सात जो हॉरिजॉन्टल रो है उनको पीरियड बोला, जो आठ वर्टिकल कॉलम उनको ग्रुप बोला, ठीक है। और कुछ तत्वों के लिए इन्होंने पहले ही जगह छोड़ दी थी, ठीक है, और उनकी प्रॉपर्टीज भी बता दी थी। एग्जाम्पल के लिए एलुमी, एका एल्यूमिनियम जर्मेन गैलियम के लिए जगह छोड़ दी और एका सिलिकॉन जर्मेनियम के लिए पहले ही जगह छोड़ दी थी। ये यहां तक अपन पढ़ चुके। अब ये तो हो गई इनकी थोड़ी सी अच्छी बात है, ठीक है, मेंडलीव की तारीफ कर दी अपन ने, अब थोड़ी सी बुराई कर लें, ठीक है, ड्रॉबैक्स की बात कर लेते हैं। ड्रॉबैक्स की बात कर लेते हैं, कमियां क्या क्या थी, क्या क्या कमियां थी मेंडलीव की जो टेबल बनाई थी मेंडलीव भाई साहब ने, उसके अंदर कमियां क्या क्या थी उनकी बातें कर लेते हैं। तो भाई पहली कमी तो क्या थी, हाइड्रोजन को सही स्थान नहीं रख, रखा गया, ठीक है, जो हाइड्रोजन है उसको सही स्थान पर नहीं रखा गया, ठीक है। हाइड्रोजन को पहले ग्रुप वालों के साथ में रखा जाए कि हेलोजन वालों के साथ, हेलोजन के साथ में रखा जाए, तो हाइड्रोजन को वो सही जगह नहीं रख पाए, पहली कमी तो यही है, ठीक है। दूसरी कमी बताऊं, आइसोटोप्स के लिए कोई अलग स्थान नहीं रखा गया, ठीक है। देखो उन्होंने ये बात तो बोल दी कि भाई जो गुण है, जो प्रॉपर्टीज है तत्वों की, वो किस पर डिपेंड करती हैं, वो डिपेंड करती है परमाणु भार पर। अब परमाणु भार पर जब डिपेंड करेगी, ठीक है, तो आइसोटोप के लिए भी तो जगह होनी चाहिए, ठीक है, आइसोटोप के लिए भी जगह होनी चाहिए, तो आइसोटोप के लिए कोई अलग स्थान नहीं रखा गया, तो ये कमी हो गई, ठीक है। फिर आगे चलते हैं, लेंथेनॉइड्स और एक्टिनॉइड्स जो है उनके लिए भी कोई अलग से स्थान नहीं रखा गया periodic table के अंदर, जो मेंडलीव की periodic table थी उसके अंदर, ठीक है, तो ये भी एक कमी हो गई। और क्या है, उन्होंने बोला था, उन्होंने अरेंज किया था कि बढ़ते हुए मैं, उन्होंने सारे साइंटिस्ट को बोला कि भाई मैं अरेंज कर रहा हूं, ये जो मैं अरेंज कर रहा हूं तत्व है, ये मैं बढ़ते हुए परमाणु भार के रूप क्रम में अरेंज कर रहा हूं, ठीक है। उन्होंने सबको ये बात बताई, लेकिन उन्होंने चीटिंग करी, ठीक है। उन्होंने चीटिंग क्या की, ठीक है, उन्होंने एक जगह ऐसा कर दिया कि परमाणु भार जो है वो बढ़ नहीं रहा था, कम हो रहा था, लेकिन उन्होंने फिर भी ना उनको अरेंज कर दिया। कैसे कर दिया, एग्जांपल की बताऊंगा, ठीक है। तो बढ़ते हुए परमाणु भार का क्रम जो है वो पूरी तरह वो फॉलो नहीं किया, ठीक है। उन्होंने सबको बोला कि भाई मैं पर, परमाणु भार के बढ़ते हुए क्रम के अंदर इनको सबको अरेंज कर रहा हूं, सबको व्यवस्थित कर रहा हूं, ठीक है। लेकिन उन्होंने खुद ने चीटिंग कर दी। चीटिंग कहां पर करी उन्होंने, आर्गन जो है ना, आर्गन जो है इसका परमाणु भार कितना होता है, 39.9, ठीक है, 39.9 होता है, ठीक है। और आपका जो पोटेशियम है इसका एटॉमिक वेट कितना, 39, इसका परमाणु भार कितना, 39। तो हिसाब से पर बढ़ते हुए परमाणु भार के क्रम में अगर अरेंज करें इनको तो कैसा होना चाहिए, कैसे होना चाहिए, पहले पोटेशियम आना चाहिए, उसके बाद में आर्गन आना चाहिए, ठीक है, ऐसे ही होना चाहिए। लेकिन उन्होंने क्या किया, पहले आर्गन को रखा, उसके बाद में पोटेशियम को रखा, ठीक है, तो ये उल्टा कर दिया उन्होंने, तो यहाँ पर पकड़े गए वो, ठीक है। साइंटिस्ट जो दूसरे लोग तो कमी कमी ढूँढने के लिए बैठे थे, ठीक है, वो तो तैयार बैठे थे, तो उन्होंने छोटी सी चीटिंग करी और वो उन्होंने बोला कि मेंडलीव भाई साहब पकड़े गए हो आप, ठीक है, आप रहने दो, आपके बस का खेल नहीं है ये, ठीक है, आपके बस का खेल नहीं है, आप तो चीटिंग कर रहे हो, ठीक है। उन्होंने चीटिंग क्या करी, आर्गन का एटॉमिक वेट कितना, ठीक है, 39.9 होता है, ठीक है, और पोटेशियम का कितना 39 अकॉर्डिंग टू, ठीक है, अगर मेंडलीव के रूल के अकॉर्डिंग जाएँ, बढ़ते हुए परमाणु भार के क्रम के अगर हिसाब से अगर अपन जाएँ तो क्या होना चाहिए, पहले अपन को क्या रखना चाहिए, पहले अपन को आ, अपन को पोटेशियम रखना चाहिए, उसके बाद में अपन को आर्गन रखना चाहिए। लेकिन उन्होंने पहले आर्गन रखा, उसके बाद में पोटेशियम रखा, तो यहाँ पर उन्होंने चीटिंग करी और उनका जो है फेल कर दिया, उनकी जो periodictable है उसको फेल कर दी, ठीक है। फिर आगे अपन बात करेंगे मोजले, फिर एक साइंटिस्ट है मोजले, ठीक है, इन्होंने थोड़ी सी अलग अप्रोच लगाई, ठीक है। जो बाकी साइंटिस्ट परमाणु भार परमाणु भार कर रहे थे, ठीक है, इन्होंने मोजले ने क्या है अलग ही अप्रोच लगाई। क्या अप्रोच लगाई इन्होंने वो देखते हैं, ठीक है। इन्होंने एक मेटल लिया, इन्होंने एक क्या लिया, मेटल लिया, ठीक है, एक मेटल लिया इन्होंने, ठीक है, ले लिया मेटल, ठीक है। मेटल पर क्या किया इन्होंने, इलेक्ट्रॉन बोम्बार्ड कराए, ठीक है, इलेक्ट्रॉन क्या है, बहुत सारे इलेक्ट्रॉन छोड़े, ठीक है। पहले तो इन्होंने क्या लिया, धातु लिया, धातु लिया, ठीक है, ठीक है, और बहुत सारे फिर उस पर क्या है इलेक्ट्रॉन छोड़े उस पर। जब इलेक्ट्रॉन छोड़े उस पर तो क्या निकली, यहाँ से निकली क्या, एक्सरे निकली, क्या निकली, एक्सरे निकली, क्या स्टार बना दिया, यहाँ से क्या निकली, एक्सरे निकली, एक्सरे निकली, ठीक है। तो इन्होंने भी क्या किया, पहले तो इन्होंने क्या किया कि भाई तुम सब लोग बोल रहे हो, बाकी सारे साइंटिस्ट बोल रहे थे कि भाई परमाणु भार पर निर्भर करती है, आ, कोई भी तत्व है उसकी जो प्रॉपर्टीज है वो परमाणु भार पर निर्भर करती हैं। तो इन्होंने वही सोचा कि भाई ठीक है इनकी बात मान लेते हैं, पहले परमाणु भार पर ही देख लेते हैं। तो इन्होंने क्या है, ये अलग अलग धातु लिए, ये अलग अलग धातु लिए और किसके बेसिस पर लिए, ये अलग अलग धातु लिए इन्होंने परमाणु भार, अलग अलग परमाणु भार के धातु लिए, अलग अलग परमाणु भार के धातु लिए इन्होंने, ठीक बात है, ले लिए अलग अलग परमाणु भार के धातु लिए। जब अलग अलग परमाणु भार के धातु लिए और अलग अलग बार इन्होंने क्या किए, इलेक्ट्रॉन छोड़े उस पर, तो अलग अलग क्या निकली, एक्सरे निकली। एक्सरे की अलग अलग एक्सरे मतलब अलग अलग एक्सरे मतलब अलग अलग एक्सरे की फ्रीक्वेंसी निकली, ठीक है, अलग अलग फ्रीक्वेंसी की एक्सरे निकली, ठीक है, फ्रीक्वेंसी निकली, ठीक है। तो अलग अलग एक्सरे की जब फ्रीक्वेंसी निकली, ठीक है, तो उसका उन्होंने बनाया ग्राफ, ठीक है। तो ग्राफ कैसा आया, ग्राफ कैसा आया, ग्राफ कुछ आया ऐसा, ग्राफ कुछ आया ऐसा, ठीक है, ग्राफ कुछ आया ऐसा, कम ज्यादा कम ज्यादा कम ज्यादा, ठीक है। इन्होंने क्या किया, देखो ध्यान से सुनो, ध्यान से सुनो, मोजले ने किया क्या है, ठीक है, एक धातु लिया, ठीक है, धातु लिया और उस पर क्या किया, इलेक्ट्रॉन छोड़े, बहुत सारे इलेक्ट्रॉन छोड़े। जब इलेक्ट्रॉन छोड़े तो यहां से क्या निकली, एक्सरे निकली, ठीक है, धातु से क्या निकली, एक्सरे निकली, ठीक है, और उस एक्सरे की कुछ ना कुछ फ्रीक्वेंसी होगी, बात मानते हो ये बात, ठीक है, उसकी कुछ ना कुछ फ्रीक्वेंसी है। अब इन्होंने क्या है, अलग अलग परमाणु भार के धातु लिए, इन्होंने क्या है, अलग अलग परमाणु भार के धातु लिए, ठीक है, ले लिए। जब अलग अलग परमाणु भार के धातु लेंगे, ठीक है, तो उसकी अलग अलग फ्रीक्वेंसी आएगी, आएगी बिल्कुल आएगी, ठीक है। तो इन्होंने फिर ग्राफ बनाया, जब ग्राफ बनाया तब कैसा आया, ऊपर नीचे, कभी ज्यादा हो रहा है कभी कम हो रहा है, कभी ज्यादा हो रहा है कभी कम हो रहा है, कभी ज्यादा हो रहा है कभी कम हो रहा है। तो इन्होंने बोला, मोजले ने बोला कि भाई जो गुण है, तत्वों के जो गुण हैं वो परमाणु भार पर तो निर्भर नहीं करते। अगर परमाणु भार पर निर्भर करते तो सबके सेम होने चाहिए। ये जो ग्राफ है ना ऊपर नीचे जो है, ये ऊपर नीचे नहीं आना चाहिए था, ये सीधा आना चाहिए था। तो परमाणु भार पर तो निर्भर नहीं करते, ठीक है। फिर इन्होंने क्या किया, फिर उन्होंने क्या किया, इस बार क्या किया, पहले तो इन्होंने परमाणु भार का लिया, ठीक है, इस बार इन्होंने क्या किया, इस बार इन्होंने लिया एटॉमिक नंबर, एटॉमिक नंबर, ठीक है। इस बार इन्होंने लिया अलग अलग एटॉमिक नंबर के तत्व लिए, ठीक है, अलग अलग एटॉमिक नंबर के इन्होंने क्या धातु लिए, ठीक है, धातु लिए और उन पर फिर इलेक्ट्रॉन छोड़े। इलेक्ट्रॉन जब छोड़े तो एक्सरे निकली, एक्सरे अलग अलग फ्रीक्वेंसी की निकली। तो इन्होंने फिर फिर ग्राफ बनाया, फिर ग्राफ बनाया और ग्राफ कुछ ऐसा बना, ग्राफ कुछ ऐसा बना, बिल्कुल सीधा आया, ठीक है। तो बिल्कुल सीधा आया। तो इन्होंने क्या क्या कहा कि जो धातु तत्वों की जो गुण है, जो प्रॉपर्टीज है, वो किस पर डिपेंड करती हैं, वो डिपेंड करती है, वो निर्भर करती हैं एटॉमिक नंबर पर डिपेंड करती हैं, परमाणु भार एटॉमिक वेट पर डिपेंड नहीं करती। तो इन्होंने क्या बोला, इन्होंने बोला कि भाई तत्वों के जो गुण हैं, तत्वों के, तत्वों के गुण, गुण एटॉमिक, एटॉमिक नंबर पर निर्भर करते हैं, निर्भर करते हैं। तो ये बात मोजले ने बता दी, ठीक है। तो यहां तक अपना क्या है, मॉडर्न periodictable से पहले की सारी जो हिस्ट्री है वो अपन ने पढ़ ली। उसके बाद में जो मॉडर्न जो periodictable है, जो आज के टाइम पर जो periodictable है वो एटॉमिक नंबर के अकॉर्डिंग बनाई गई है, ठीक है। तो वो अपन पढ़ेंगे, मॉडर्न periodictable पढ़ेंगे अपन नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। इस लेक्चर के अंदर अपन ने पूरी हिस्ट्री पढ़ ली, यहां से भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कभी कभी, ठीक है। तो ध्यान से अपन ने पढ़ लिया है, सारी चीजें मैंने आपको बता दी। जैसा भी आपको लेक्चर लगे बताना जरूर कमेंट सेक्शन के अंदर, और वीडियो को लाइक कर देना, बिना सब्सक्राइब किए देख रहे हो तो सब्सक्राइब कर लेना। बाकी नोट्स मिल जाएंगे Telegram चैनल पर, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा, वहां पर ज्वाइन कर लेना। बाकी अगर बिना सब्सक्राइब देखे हो तो सब्सक्राइब कर लेना। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के अंदर, तब तक के लिए पढ़ते रहो।